साथियों, बीजेडी के राज में न तो ओडिशा की संपदा सुरक्षित है और नहीं ओडिशा की सांस्कृति धरोहर सुरक्षित है ये तो पद्म सम्मान से पुरसकृत अंतरियामी मिस्राजी की धर्ती है जिनोंने जगनाज संस्कृति को लेकर इतना काम किया है लेकिन बीजेडी सरकार में जगनाजी का मंदिर भी सुरक्षित नहीं बचा है पिछले छे साल से श्री रत्न बंदार की चाबी का अताप पता नहीं है मैं जड़ा आप सबसे पूछा चाहता हूँ पूरे देश की स्रथा सदियों से जो पूजा होती है जिसका मालिक स्वयम भगवान जगनाज है अरे हमारे गर की चाबी खो जाए तो भी हम मंदित करते हैं महाप्रभु जगनाजी मेरे गर की चाबी जड़ा खो गई है कुछ मदद करो और महाप्रभु जगनाजी के आथिरवाद से गर की चाबी भी गंटे दो गंटे में मिल जाती है छे साल हो गए है रत्न बंदार की चाबी खो गई है इसके पीछे का बहुत बड़ा राज बीजेडी सरकार और मुख्य मंत्री को घेरा डाल करके जो लोगों ने कबजा किया हुआ है न वो सीधे सीधे जिम्मेवार है पूरा उड़िशा जानना चाहता है कि जो जाच हुई थी उसकी रिपोर्ट में ऐसा क्या है कि बीजेडी ने वो रिपोर्ट ही दबा दी बीजेडी की खामोसी से लोकों का शक गहरा रहा है मैं आज उड़िशा के लोगों को भरोसा देता हूँ उड़िशा में भाजपा सरकार बनते ही दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा भाजपा सरकार जाच रिपोर्ट को सारवजनिक करेगी और महाप्रभु जगनाजी की कि हमारी सबसे बड़ी सेवा उसी से सुरू हो जाएगी साथियों ये बहुत गंबीर गटना है जिसमें उडिशा की धरहरों को लेकर सम्वेदन सेलता नहीं है वो धरहरों का सुक्षन भे नहीं कर सकते हैं लोग जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लेकिला तेब आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेब कुछ जमें भी बुलों तो नहीं